Hello दोस्तों, welcome back to my channel. आपका स्वागत है फिर से मेरी चैनल technical Verbs में। तो दोस्तों 2023 आ गया है, 2022 है चला गया है। तो 2022 में Tata PLAY के कौन से BOX है वो बेस्ट ऑफ बेस्ट थे और कौन सा BOX है वो नंबर वन पर रहा है 2022 में, और क्या 2023 में आपको कौन सा BOX परचेस करना चाहिए, तो दोनों में हम बात करेंगे इस VIDEO में। तो VIDEO को एंड तक देखना और अगर आप मेरे चैनल पर नए नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चला विदाउट इंट्रो VIDEO को स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़ पहले तो बात करेंगे कि 2022 में कौन सा BOX है वो बेस्ट रहा है। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि 2022 में Tata PLAY में कौन-कौन से BOX है वो अवेलेबल थे। पहला BOX है H D box, normal H D box है वो पहला BOX है। दूसरे नंबर पे आता है binge plus set top box, जो एंड्रॉयड वाला BOX है वो। और तीसरे नंबर पे आता है Tata PLAY का H D plus set top box. शायद आपको तीसरे नंबर का BOX है वो पता नहीं होगा क्योंकि उसका ज़्यादा ऐड नहीं आता है और ऑनलाइन कहीं पे भी आपको दिखेगा नहीं, क्योंकि जो एच डी प्लस BOX है वो उसका मार्केट डिमांड है बहुत ज़्यादा कम है। उसका भी एक कारण है, क्योंकि क्या है वो बहुत ही पहले आया था एच डी प्लस BOX. पहले जो इंटरनेट वगैरह ज़्यादा नहीं चलते थे तभी से वो BOX अभी है एच डी प्लस करके नाम अभी वेबसाइट पे पड़ा है, वो आप परचेस कर सकते हो। बट क्या क्यों चला नहीं वो BOX, क्योंकि गाइस उसका प्राइस है बहुत ज़्यादा था, फाइव थाउजेंड रुपीज़ है उसका प्राइस था और उसमें कोई भी एंड्रॉइड सिस्टम वगैरह नहीं आता, भले रिकॉर्डिंग कर सकते थे, बट अभी के टाइम पे आप यूट्यूब पे सब कुछ चीज़ें वो देख सकते हो, इसलिए वो BOX ज़्यादा चला नहीं। उसके बारे में एक अलग से VIDEO बना देंगे कि क्यों नहीं चला है। ओके, तो वो थर्ड नंबर का BOX है। सेकंड नंबर का box binge plus setup box, वो भी ज़्यादा चला है दोस्तों और काफ़ी अच्छे अच्छे डिस्काउंट पे चला। और फर्स्ट नंबर पे H D plus setup box, यानी कि पहले में एच डी BOX, दूसरे में बिंज प्लस BOX, तीसरे में H D plus setup box. Okay, तो तीन BOX में से कौन सा नंबर वन रहा है 2022 में? तो गाइज मैं बता दूं कि दोनों BOX बेस्ट थे अपने अपने जगह पे। एच डी प्लस की, सॉरी एच डी की ले लो, नॉर्मल एच डी BOX की या बिंज प्लस सेटअप BOX की। क्योंकि क्या होता है कि एच डी BOX में भी ज़्यादा अच्छे अच्छे ऑफर्स हैं, बिंज प्लस BOX में भी ज़्यादा अच्छे ऑफर्स आते थे। यानी कि इसमें क्या होता है, कन्फ्यूज़न होता था लोगों के माइंड में एक कन्फ्यूज़न रहता था कि हम क्या एच डी BOX परचेस करें या हम बिंज प्लस BOX परचेस करें। कुछ कुछ के माइंड में ये था कि मुझे सिर्फ एच डी चैनल देखना है तो मैं H D plus box purchase कर लूँ। और कुछ कुछ लोगों के माइंड में ये रहता था कि मुझे एंड्रॉयड सिस्टम अपना टीवी स्मार्ट बनाया तो H D plus sorry H D binge plus box buy कर लेते थे। ओके, तो गाइस मैं आपको सही में बताऊँ तो 2022 में ज़्यादातर एड आपको एच डी BOX की मिलती थी। आप देखोगे कहीं पे भी आप देखने को आपको मिल जाएगी एच डी BOX का जो एड वगैरह है वो 2022 में ज़्यादा चला है आ, मुकाबले बिंज प्लस। इतना ज़्यादा बिंज का ऐप नहीं चला है, बट एच डी BOX का बहुत ही ज़्यादा चला है। ओके, उसका जो प्राइस है वो ग्यारह सौ रुपीज़ है, कभी कभी अट्ठारह सौ रुपीज़ चढ़ जाता है, बाद में सत्रह सौ, ये सब कुछ चढ़ा है। ओके, तो अभी तो देखें तो बिंज प्लस BOX काफ़ी अच्छा है, एच डी BOX भी अच्छा है, सॉरी अच्छा है, बट देखें तो 2022 में मेरी मानो तो गाइस बिंज प्लस BOX है बेस्ट BOX रहा है।
क्यों? क्योंकि गाइस एक बिंज प्लस प्लस जो BOX है वो अपने प्राइस में अच्छा रहा है, उसका प्राइस भी घट गया है। बिंज प्लस BOX आपको बाईस सौ रुपीज़ में अभी के टाइम पे मिलता है। अगर आपके पास एच डी प्लस BOX है तो विद डिस्काउंट आपको पाँच सौ लेस करके आपको अठारह सौ रुपीज़ या सत्रह सौ रुपीज़ में आपको BOX मिल जाता है। ऊपर से अगर आप धमाका ऑफर लेते हो तो आपको एक ही साथ छः हज़ार रुपीज़ का रिचार्ज करके आपको बिंज प्लस BOX है वो फ्री मिलता है। भले ही एच डी प्लस में भी वो धमाका ऑफर चल रहा है, बट आपको बिंज प्लस BOX भी फ्री मिल रहा है। इसीलिए 2022 में बेस्ट BOX रहा है बिंज प्लस सेटअप BOX. ज़्यादातर देखोगे कि बिंज प्लस BOX बाय ही करते हैं क्योंकि उसको पता है कि टेक्नोलॉजी अभी आगे जाने वाली है। तो बिंज प्लस BOX में आगे की टेक्नोलॉजी भरी पड़ी है, फोर के तक आप उसमें देख सकते हो। भले इंडिया में फोर के चैनल नहीं आए हैं, बट आने वाले टाइम में फोर के चैनल आएंगे, तो उसके लिए एक सेफ BOX है बिंज प्लस सेटअप BOX. तो 2022 का बेस्ट BOX है binge plus setup box. Okay, अब दूसरा सवाल कि 2023 आ गया है तो कौन सा BOX ले? ऑब्वियसली बिंज प्लस BOX ही ले लीजिए। एच डी BOX बिल्कुल भी मत लेना और एच डी प्लस BOX भी मत लेना। 2022 में अब बिंज प्लस BOX ही लेना, क्योंकि 2022 के मुका-, मुताबिक ये बिंज प्लस BOX अच्छा है। इसमें एंड्रॉयड सिस्टम चलता है, एंड्रॉयड का सब कुछ चीज़ें हैं, डेटा ट्रांसफ़र वगैरह कर सकते हो, इंटरनेट पे चलता है और फोर के भी सपोर्टेड है। आप यूट्यूब के वीडियोस फोर के में देख सकते हो। तो मेरी मानो 2022 में आप बिंज प्लस BOX ही परचेस करना। उसका एक दूसरा भी रीज़न है प्राइस। बिंज प्लस BOX का प्राइस ऊपर नीचे नहीं होता है, बट एच डी BOX का ऊपर नीचे बहुत ज़्यादा होता है। नीचे तो छोड़ो ऊपर ही होता है। अब आपने देखा तो 2022 में अठारह सौ रुपीज़ तक चला गया था प्राइस एच डी BOX का। तो मैं एच डी BOX को कंसिडर नहीं करूँगा अभी के टाइम पे। आप एक ही BOX लेना, बिंज प्लस सेटअप BOX. दो हज़ार बाईस, सॉरी, दो हज़ार बाईस का बेस्ट BOX है बिंज प्लस सेटअप BOX, और दो, 2023 का भी बेस्ट रहने वाला है बिंज प्लस सेटअप BOX, और आपको भी बिंज प्लस सेटअप BOX लेना चाहिए। ओके सो गाइज, आशा रखता हूँ कि ये सब आपको चीज़ें हैं वो पता चल गई होगी। मैंने इसके लिए ही VIDEO बनाया था कि कौन सा BOX बेस्ट है और 2023 में आपको कौन सा BOX है वो परचेस करना चाहिए। तो आपका डाउट है वो क्लियर हो गया होगा। ओके, और कोई भी आपको सुझाव सवाल है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करना, मैं रिप्लाई कर दूंगा। आशा रखता हूँ VIDEO अच्छा लगा, अच्छा लगा लाइक कर देना, साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट VIDEO में, तब तक के लिए स्टे सेफ, घर पर सुरक्षित रहिए। Thank you so much watching my channel, thank you so much.